Hlw friends, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज की जो D F D M energy है, मैं उस पर बात करना चाहती हूँ। देखिए, बहुत ख़ास मैं एक बात पे बहुत ज़्यादा ज़ोर देना चाहती हूँ कि आप लोग इस जो जर्नी है वो उस जर्नी को इतना डिले क्यों करना चाहते हैं, मुझे बस ये जानना है। क्योंकि मुझे अभी जो कलेक्टिव एनर्जी फील हो रही है वो यही है कि मतलब होल्डिंग की एनर्जी आ रही है मेरे को दोनों तरफ से, डीएम एनर्जी में भी एंड डीएफ एनर्जी में भी। और आपको एक बात बता दूँ, डीएम हमारे उसी एनर्जी में काम करते हैं जिस एनर्जी को डीएफ अट्रैक्ट करती है, डीएफ फील करती है, डीएफ करती है। जो डीएफ इधर करेंगी वही चीज़ डीएम की तरफ मिरर होगी, ठीक है। मतलब आप होल्डिंग की एनर्जी में हैं, आप बैलेंसिंग की एनर्जी में क्यों नहीं रह सकते हो? आप अगर बैलेंसिंग की एनर्जी में आ भी रहे हो तो आप ना उस चीज़ को बैलेंसिंग की एनर्जी में होने के बाद भी आप इधर उधर अपने बारे में सोच रहे हो, बहुत ज़्यादा जर्नी के बारे में सोच रहे हो, डीएम के बारे में सोच रहे हो, ठीक है। आपको पता है उधर क्या चल रहा है? उधर चल रहा है कि जो डीएम है वो बहुत ज़्यादा शांत, चुप और ईगो में बैठे हुए हैं अभी इस वक्त, ठीक है। वो आपको मैसेज नहीं करने वाली, आप ये सोच समझ लीजिए, ठीक है। अगर आप स्टॉक ऐसे ही करते रहे, आप ऐसे ही बार बार उनको फॉलो करते रहे, आपने उनकी आईडी को देखा, उनको मैसेज किया बार बार, ठीक है, कॉल करने की कोशिश की, तो आप ध्यान रखिएगा ऐसा करते करते कहीं आप ब्लॉक ना कर दिए जाएं, ठीक है। मैसेज आपके पास जब ही आएगा जब एंजल्स, universe उनको गाइड करेंगी, ठीक है, उनको ये चीज़ फील कराएंगी तो वो मैसेज करेंगे। आप अगर होल्डिंग की एनर्जी में उनको डाल के रखेंगी तो ध्यान रखिए वो जिन चीज़ों से डिटैच हुए हैं वो उन चीज़ों में वापस से अपने कार्मिक्स के साथ लग सकते हैं। क्योंकि ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि वो अपने ईगो को, पता है आपको, जो डिवाइन मैस्कुलिन होते हैं वो अपने ईगो से ऑपरेट करते हैं, और ईगो से ऑपरेट करते हैं मतलब वो झुकेंगे नहीं जल्दी, ठीक है, वो जल्दी नहीं झुकने वाले, वो ज़्यादा देर तक इस फ्रस्ट्रेशन की एनर्जी में नहीं रुकने वाले, वो इस होल्डिंग की एनर्जी में ज़्यादा देर तक नहीं रुकने वाले। फिर वो अपने आप को निकालने के लिए वो यहाँ से रन करेंगे। रन करेंगे तो कहाँ जाएंगे? कार्मिक्स के पास, अपने फ्रेंड्स के पास, ठीक है, वापस से उन्हीं सब चीज़ों में, और वो वापस से फिर उन्हीं आ, मतलब चीज़ों में लग जाएंगे जिन चीज़ों से आपने इतना सारा इनर वर्क करके उनको निकाला है। तो प्लीज़ स्टॉक मत करिए फ्रेंड्स, बिल्कुल स्टॉक मत करिए, अपने काम पे फोकस कीजिए। ये मान लीजिए जो आपका है वो आपका ही है, ठीक है, वो कहीं नहीं जाने वाला, वो वापस आप ही के पास आएगा, बट उसको थोड़ा सा तैयार होने दीजिए। आप क्या चाहते हैं?
आप चाहते हैं कि कोई भी अगर इंसान है, हम लोग स्कूल किसी बच्चे को क्यों भेजते हैं? हम स्कूल किसी बच्चे को इसलिए भेजते हैं ताकि वो डिसिप्लिन सीखे, मैनर सीखे, ठीक है, अपनी लाइफ को किस तरीके से ऑपरेट करना है, किस तरीके से चलाना है, वो ये सीखे। लाइफ में क्या चीज़ें कितनी ज़रूरी हैं वो ये सब चीज़ सीखे, संस्कार क्या हैं वो ये सब चीज़ें सीखे, सब कुछ सीखे। वो अपने इमोशंस को कंट्रोल करना भी सीखे, ठीक है, कहाँ उसको क्या करना है, कहाँ उसको क्या नहीं करना है, ठीक है। अब तक वो जो कर रहा था वो ओवर टाइम खेलना और वो सब चीज़ें, ठीक है, बच्चा जो भी करता है, तो हम क्या सोचते हैं अब इसको स्कूल में डाल देना चाहिए, वरना इसका मतलब सब कुछ रूटीन जो है उसकी लाइफ एकदम अलग ही ट्रैक पे जा रही है, ठीक है, बिगड़ रही है, ख़राब हो रही है। तो वही चीज़ है, अभी जो है डीएम और डीएफ दोनों ही क्लासेस में हैं अपनी, वो लोग अपनी क्लासेस कंप्लीट कर रहे हैं, लगभग डीएफ से कर चुकी हैं और जो डीएम है वो अभी ये कर रहे हैं। तो प्लीज़ आप होल्डिंग की एनर्जी में मत रहिए, उन्हें भी होल्डिंग की एनर्जी से निकालिए, और वो जब ही निकलेंगे जब आप उनकी तरफ ध्यान देना कम कर देंगी, बंद कर देंगी। देखिए वो खुद ही आएंगे। आप एक बार ये करके देखिए, universe को सरेंडर कीजिए चीज़ें और अपने इनर वर्क पे फोकस करिए, अपने कामों में लगिए। आपको पता है एक डीएफ के लिए कितना ज़रूरी है फाइनेंशियली भी स्ट्रांग होना, ठीक है, अपने पैरों पे खड़ा होना। ये इसलिए ज़रूरी है ताकि वो अपनी बात को पब्लिकली रख सके, ठीक है, उसका कॉन्फिडेंस होता है ये, उसको स्ट्रांग होना ही पड़ेगा, अपने पैरों पे खड़ा होना ही पड़ेगा, अपने क्रिएटिव साइड पे वर्क करना ही पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आप एक वॉरियर हैं और आप वो मिसाल बनते हैं उन लोगों के लिए, उन लेडीज़ के लिए, उन फेमिनाइंस के लिए जो कि अभी इस थ्री डी वर्ल्ड में ऑपरेट कर रही हैं अपनी सिचुएशन से, जिन्हें पढ़ने नहीं दिया जा रहा, जिनको जॉब नहीं करने दी जा रही, जिनको डोमेस्टिक वायलेंस देखना पड़ रहा है, जिनको सेक्सुअल अब्यूज़ देखना पड़ रहा है। आप उन लोगों के लिए स्टैंड करते हैं, तो कैसे करेंगे स्टैंड इस होल्डिंग में, इस होल्डिंग की एनर्जी में रह के? बिल्कुल भी नहीं। आपको इस एनर्जी से निकलना होगा, आपको अपने भीतर शिव और शक्ति को बैलेंस करना होगा। शिव जब ही बैलेंस होंगे जब शक्ति बैलेंस में रहेगी। शक्ति आप खुद हैं, तो प्लीज़ अपने आप को बैलेंस में लाइए, लाइए, लाइए। बिना शिव के शक्ति अधूरी है और बिना शक्ति के शिव अधूरे हैं। बिना शक्ति के शिव शव के समान है और बिना शिव के शक्ति शक्तिहीन है। तो दोनों की जो एनर्जी है वो बैलेंस में लाइए। और आप क्यों स्टॉक कर रहे हो उन्हें? आपको एक बात बताऊं, आपके जो डीएम हैं वो आप ही के अंदर है, आप ही का पार्ट है।
अब उसको बैलेंस कीजिए। आपको पता है जैसे ही वो बैलेंस होंगे आपको खुद ही ये फीलिंग आने लगेगी कि यार मैं बाहर क्यों ढूंढ रही हूँ उनको, वो मेरे पास है, वो सब चीज़ आपको वो सब चीज़ें साथ के साथ फील होने लगेंगी, ठीक है। और आप उस पर काम करने लगेंगे, ठीक है, अपने क्रिएटिव साइड पे काम करने लगेंगे, फाइनेंशियली आप अपने आप को स्ट्रांग बनाने में लग जाएंगे, आपको आपकी जो भी हॉबीज़ हैं वो करेंगे आप, ठीक है। आपको ना अपने आप को एकदम बेस्ट रखना है, आप बेस्ट वर्जन है, अवेकन हो चुके हैं आप लोग, अवेकन सोल्स हैं, ठीक है, तो उस पर काम करना है आपको। यूँ इस तरह होल्डिंग की तरह होल्डिंग की एनर्जी में बिल्कुल नहीं रहना है आप लोगों को, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, थैंक यू फ्रेंड्स। अभी ये जो DMDF की एनर्जी आ रही है ये यही एनर्जी है, तो प्लीज़ होल्डिंग की एनर्जी से निकलिए, खुद पर ध्यान दीजिए, अब अपने ट्रू सेल्फ में रहिए, अपने हायर सेल्फ।